नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुशील पुनिया और आप देखना शुरू कर चुके हैं JINU GROUP SERVICES। दोस्तों, हमारी इस वीडियो को अभी से लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवें ताकि भविष्य में भी आपको ऐसी रोचक जानकारियां मिलती रहे। आइए दोस्तों, आज जानते हैं नेहरू और गांधी परिवार के कुछ बड़े रहस्य जो शायद आपको हैरान कर देंगे। हर हिंदुस्तानी आज नेहरू और गांधी परिवार का सच जानना चाहता है। आज हर कोई इन दोनों परिवारों का सच जानना चाहता है क्योंकि नेहरू और गांधी परिवार भारत के नामी परिवारों से ताल्लुक रखता है। भारत के इस नेहरू परिवार की कुछ सच्ची दिलचस्प बातें हैं जो गांधी परिवार की पूरी तस्वीर खोलकर रख देगी। गांधी परिवार का पूरा कच्चा चिट्ठा आपके सामने होगा। ऐसी कुछ सनसनीखेज बातें जिसका इतिहास गवाह है। तो आइए जानते हैं इस नामी नेहरू गांधी परिवार की पूरी सच्चाई। इंदिरा गांधी के पिता जवाहरलाल नेहरू थे, जिसका जन्म इलाहाबाद में एक वेश्याओं के मोहल्ले में हुआ था। हर एक न्यूज़पेपर, हर एक न्यूज़ चैनल पर कहा जाता रहा है कि नेहरू एक इस्लामिक परिवार था। शायद आप में से भी कुछ लोगों ने सुना होगा कि नेहरू परिवार एक इस्लामिक परिवार था। इसी इस्लामिक परिवार ने बाद में धर्म पर-, धर्म परिवर्तन किया और बन गया नेहरू परिवार, लेकिन अपनी पुरानी गंदी सोच है वो परिवर्तित नहीं कर सके। कई दफा महिलाओं के जवाहरलाल नेहरू के साथ अवैध संबंधों की बात भी सुनने को और पढ़ने को मिलती है, जिनमें माउंटबेटन एडमिना, तेजा तेजी जो इंदिरा की सहेली थी, सरोजनी नायडू की बेटी पद्मजा नायडू और बनारस की एक सन्यासीन शारदा का नाम इसके अवैध संबंधों में शामिल है, जो काफ़ी सारी किताबों के अंदर सुनने को पढ़ने को मिलती है। तेजी जो इंदिरा की सहेली थी, उसका विवाह हरिवंश राय बच्चन से करवा दिया गया और उनको रिसर्च कार्य हेतु विदेश भेज दिया गया। हरिवंश राय बच्चन जी को किसी रिसर्च कार्य के लिए लंबे समय के लिए विदेश भेज दिया गया। उसके बाद हरिवंश राय बच्चन के वापस हिंदुस्तान आने तक, यानी करीब 10 साल तक, 10 साल तक उन्होंने वहाँ रिसर्च का कार्य किया। हरिवंश राय बच्चन की पत्नी है वो 10 सालों तक, जो हरिवंश राय की पत्नी है तेजी, वो 10 सालों तक जवाहरलाल नेहरू के साथ उसके प्रधानमंत्री आवास पर ही रहती थी। वहीं जवाहरलाल नेहरू परिवार के अवैध संबंधों की बात हिंदुस्तान की कई किताबों में लिखी हुई मिलती है। कमला नेहरू के बारे में भी इन किताबों में बताया गया है कि उसके मुबारक अली के साथ नाजायज संबंध थे। इन दोनों के अवैध संबंधों से एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम इंदिरा रखा गया।
इसके साथ ही कमला कमला नेहरू के संबंध फिरोज खान से भी होने की बात अक्सर कही जाती है। यही सबसे बड़ी वजह थी कि कमला नेहरू फिरोज खान और इंदिरा के निकाय का भरपूर विरोध कर रही थी। कैथरीन फ्रैंक की पुस्तक the life of Indira Gandhi Nehru के अनुसार इंदिरा गांधी को भी कई, इंदिरा गांधी के भी कई नाजायज संबंध रहे हैं, जिसका संपूर्ण वर्णन कैथरीन की पुस्तक में लिखा गया है। इंदिरा ने अपनी मर्जी से फिरोज खान से निकाह किया, जबकि आप बखूबी समझ सकते हैं कि कमला नेहरू और फिरोज खान के अवैध संबंधों के चलते इंदिरा का फिरोज खान से कौन सा रिश्ता बनता है। फिरोज खान इंदिरा के दादा यानी मोतीलाल नेहरू की हवेली में नौकर का काम करने वाले पारसी नवाब खान का बेटा था। इन दोनों का विवाह लंदन की एक मस्जिद में कर दिया गया। विवाह के बाद इंदिरा का नाम मैमूना बेगम रख दिया गया। हिंदुस्तान की सियासत में इंदिरा को नाम दिलाने के लिए Mahatma gandhi ने इंदिरा को गोद लिया। इंदिरा गांधी को Mahatma gandhi जी ने गोद ले लिया। Mahatma gandhi और जवाहरलाल नेहरू दोनों ही घनिष्ठ मित्र थे। उसके बाद इंदिरा के फिरोज से, फिरोज खान से तलाक और दूरी का कारण इंदिरा के नाजायज संबंध ही बताए जाते हैं। कैथरीन की किताब the life of Indira Gandhi Nehru के अनुसार इंदिरा का प्रथम नाजायज संबंध जर्मन के एक अध्यापक से था। इंदिरा के नाजायज संबंधों की यहाँ से शुरुआत हुई थी। इसके अलावा इंदिरा के पिता जवाहरलाल नेहरू के सचिव एम ओ माइथेई से भी इंदिरा की लव स्टोरी काफ़ी चर्चा में रही थी। उस टाइम माइथेई से भी इंदिरा की लव स्टोरी है वो काफ़ी चर्चा का विषय बनी हुई थी समाज और मीडिया में। उस वक्त के योग गुरु धीरेन्द्र ब्रह्मचारी, विदेश मंत्री दिनेश सिंह और इसके अलावा भी कई लोगों के साथ इंदिरा के नाजायज संबंधों की बात है वो कई किताबों में लिखने, लिखी हुई मिलती है। कई किताबों में इंदिरा के नाजायज संबंधों के बारे में हमें पढ़ने को मिल जाता है। कहा जाता है कि Mahatma gandhi ने फिरोज को भी इंदिरा के विवाह करने के लिए अपनी जाति गांधी देने, देते हुए गोद लिया, परंतु प्रत्यक्षों की माने तो कानूनी तौर पर गोद नहीं लिया गया था।
आखिर सत्य क्या है ये बता पाना काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि अगर फिरोज खान और इंदिरा दोनों को गोद लिया तो रिश्ते में दोनों भाई बहन बन जाएंगे, और अगर सिर्फ इंदिरा को गोद लिया तो वो गांधी नहीं फिर खान ही हो जाती, और फिरोज खान को गोद लिया तो उसका कानूनी तौर पर कोई भी प्रमाण नहीं था, इसलिए गांधी जाति लगाने का कोई भी मतलब नहीं था। लेकिन वास्तव में इंदिरा को सत्ता में लाने और सत्ता में बनाए रखने के लिए गांधी जाति का उपयोग है वो करवाया गया। प्रसिद्ध लेखक नटवर सिंह की पुस्तक प्रोफाइल्स, प्रोफाइल्स एंड लेटर्स, जिसमें लिखा गया है कि 1968 में जब इंदिरा प्रधानमंत्री थी तब अफगानिस्तान की आधिकारिक यात्रा के दौरान नटवर सिंह मुस्लिम समुदाय से ताल्लुक रखते थे। तभी बाबर की दरगाह को अपना इतिहास बताया था। इंदिरा गांधी के दो बेटे Rajiv gandhi और sanjay gandhi थे, जिनके विषय में जे एन राव द्वारा लिखी पुस्तक द नेहरू डायनेस्टी में लिखा है कि संजय फिरोज खान की संतान नहीं थी। इस किताब में लिखा है कि संजय का जन्म मोहम्मद यूनुस और इंदिरा के नाजायज संबंध से हुआ था। मोहम्मद यूनुस की लिखी पुस्तक पर्सन्स पेशेंस एंड पॉलिटिक्स में बताया है कि संजय का मुस्लिम धर्म मान्यता अनुसार खत्म करवाया गया था। संजय अपनी मां इंदिरा से बहुत नफरत करते थे और इसी पुस्तक में बताया गया है कि एक बार संजय ने इंदिरा को 6-7 थप्पड़ भी मारे थे, जो बात उस समय मीडिया में भी सामने आई थी। दोस्तों, संजय फिरोज खान की संतान नहीं थे, वो भी एक तीसरे पर्सन मोहम्मद यूनुस और इंदिरा गांधी के जो आपस में नाजायज संबंध थे उनकी औलाद थी संजय, संजय, और इसी वजह से वो इंदिरा गांधी से खूब नफरत करते थे। जे एन राव की पुस्तक द नेहरू डायनेस्टी के अनुसार Rajiv gandhi ने एक कैथोलिक लड़की से विवाह के लिए कैथोलिक धर्म अपना लिया था और अपना नाम रॉबर्ट रख लिया था। डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी की पुस्तक the assassination of Rajiv Gandhi an Unanswered questions and unasked queries के अनुसार सोनिया गांधी का वास्तविक नाम है वो अंतोनिया माइनो था। सोनिया गांधी के पिता को रूस में पाँच वर्षों के लिए किसी कारणवश कारावास हुआ था, उन्हें पाँच वर्ष की सजा हुई थी। और सोनिया कैम्ब्रिज के होटल में वेटिस्ट वेटिस्ट थी, जिस इसके अलावा भी सोनिया से जुड़े कई रहस्य और बातें इस पुस्तक में लिखी गई है। दोस्तों, ये है गांधी और नेहरू परिवार का रहस्य और सटीक सच, जो हिंदुस्तान की, हिंदुस्तानी नहीं बल्कि विदेशों की पुस्तकों में भी ये देखने को मिलता है। बड़े बड़े लेखकों ने गांधी परिवार, नेहरू और गांधी परिवार की पूरी रियलिटी है वो अपने किताबों में लिखी है। वहाँ से हमें बहुत कुछ पढ़ने को मिलता है जो वाकई में ही बहुत गहरा सच है, सच्चाई है ये नेहरू परिवार और गांधी परिवार की, लेकिन वाकई में बहुत ही गहरी है। आप इस रहस्य और सच्चाई के बारे में क्या कहना चाहते हैं? गांधी परिवार के इस सच के बारे में आपकी क्या राय है? आप इस परिवार के बारे में क्या सोचते हैं? क्या इन किताबों में लिखी गई बातें झूठ है या वाकई में पूरी सच है? इसके बारे में हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हमारी इस वीडियो को अभी से लाइक ज़रूर कर देवें और आप अब चाहे आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, अगर पसंद नहीं आई हो तो डिसलाइक करें, लेकिन आप अपना वोट है वो ज़रूर दें लाइक या डिसलाइक करके। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवें, सब्सक्राइब के पास वाला बेल आइकन भी दबा देवें ताकि भविष्य में भी मैं आपको रोचक जानकारियाँ देता रहूं। और अगर आपने बेल आइकन दबा रखा है तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। ये थी आज की, आज के इस गांधी परिवार की पूरी हिस्ट्री। अब इन्हें खान कहें या गांधी, वो आप कमेंट बॉक्स में बताएं। आज के लिए बस इतनी ही अपडेट थी, इतनी ही न्यूज़ थी जो मैं आपको बता चुका हूँ। मिलते हैं अगली नई अपडेट, नई न्यूज़ और नई रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।